स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती कोर्ट अपडेट में आज दो प्रमुख और बड़ी सुनवाइयाँ थी, आप सभी को पता है। और जैसा मैंने बोला था कि मैं आप लोगों को अपडेट दूंगा, लेकिन जो केस है वो कॉज लिस्ट में एज अ फ्रेश ना मेंशन होते हुए एडिशनल में मेंशन था। और लखनऊ खंडपीठ की यही बात रहती है कि जितने भी फ्रेश केसेस रहते हैं या बैकलॉग के जितने भी फ्रेश केसेस रहते हैं सबको सबसे पहले सुना जाता है, फिर उसके बाद आपका बाकी के एडिशनल केस को सुनाया जाता है। तो जी हाँ, आज के दिन भर की पूरी सुनवाई समाप्त हो चुकी है। क्या हुआ है सुनवाई में MRC और उत्तर कुंजी में, तो आइए जान लेते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि उत्तर कुंजी मैटर जो है एडिशनल में काफ़ी ज़्यादा नंबरों पर लगा हुआ था, तो पहली बात तो फ्रेश केसेस को ही टेकअप करते करते पूरा टाइम निकल गया है। और फिर लंच के बाद जब फिर से वापस हुआ तो फ्रेश केसेस के बाद फिर एडिशनल उठाया गया और एडिशनल में छठे नंबर पर केस जाते आते सुनवाई समाप्त कर दी गई है। बाकी जितने केसेस बचे हैं उम्मीद यही है कि मंडे को उनकी सुनवाई हो सकती है। तो उत्तर कुंजी मैटर में मंडे को सुनवाई हो सकती है। वहीं MRC मुद्दे पर भी अभी संभावना यही प्रकट की जा रही है कि मंडे ऑनवर्ड्स वहाँ पर सुनवाई देखने को मिल सकती है। उसमें भी ये विशेष बात निकल कर सामने आई है। हालांकि मॉर्निंग में ही केस पास ओवर की बातें निकल कर आ रही थी लंच के बाद, लंच के बाद फिर संभावना यही रही कि सुना नहीं गया। बहरहाल इंपॉर्टेंट बात यह है कि ऑर्डर में जैसी चीज़ें मेंशन की जाती हैं कि अगली डेट कब लगाई गई है या फिर मंडे को ही केस सुना जाएगा, तब सारी चीज़ें समझ कर सामने निकल कर आ सकती हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, उनहत्तर हज़ार भर्ती ऑर्डर संबंधित तो मैंने आप लोगों को सबसे पहले एकदम स्पष्ट तरीके से बता दिया था कि चार तारीख की कॉज लिस्ट में तीनों जज ललित साहब हैं और शांता गदौर साहब हैं, एक और जब तीनों जज एक साथ बैठ रहे हैं चार तारीख की बेंच में, चार सितंबर की बेंच में। इसके अलावा दो तारीख की संभावना सबसे ज़्यादा प्रकट की जा रही थी, लेकिन विपक्ष की तरफ से ये बात निकल कर आई है कि एक तारीख को संभावित किया जा सकता है कि अपना ऑर्डर एक या चार इन दोनों में से किसी दिन आपको देखने को मिल सकता है। अब ये संभावनाओं का दौर है तो संभावना हम भी प्रकट कर रहे हैं इन्हीं सब चीज़ डेटों के बीच में, यानी कि सितंबर फर्स्ट वीक में संभावना यही दिख रही है कि अपना ऑर्डर आपको देखने को मिल जाए संभवतः। अब इम्पॉर्टेंट बात यह है इन दोनों के बीच में कि शिक्षा मित्र संघ जो 25 तारीख की डेट थी उसमें माननीय विभाग से मिला और वहाँ पर उन्होंने अपने ज्ञापन को सौंपा। उसमें उन्होंने एकदम स्पष्ट कहा कि हमारे कुछ शिक्षा मित्र बंधुओं के द्वारा जो फॉर्म भरने में त्रुटियां हो गई थी और उन त्रुटियों को मद्देनज़र रखते हुए उनको भारांक नहीं मिल पाने के कारण वो इस भर्ती प्रक्रिया में सम्मिलित नहीं हो पाए हैं, मेरिट में अपनी स्थान को नहीं बना पाया उन्होंने। तो उस पर मैं दिखा देता हूँ आपको वो लेटर। तो ये लेटर आप लोगों के समक्ष है और यहाँ शिक्षा मित्र संघ उत्तर प्रदेश, यहाँ पर आप देख सकते हैं पच्चीस तारीख का ये यहाँ पर मेंशन है। विषय है उनहत्तर सहायक अध्यापक भर्ती में उत्तीर्ण शिक्षा मित्रों को भारांक देते हुए चयन सूची में शामिल करने के संबंध में है। अब देखिए त्रुटि इनके द्वारा हुई है कि साइबर कैफे द्वारा हमने दे दिया था और उसने फॉर्म रात में भरा और उसने कुछ त्रुटियां की। इसके अलावा नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम रही, इस वजह से नहीं हो पाया है। तो हम सभी शिक्षा मित्र जितने भी हैं हमको कॉलम चौदह पूर्ण रूप से सही से नहीं भर पाए थे, परंतु हमें भारांक नहीं मिला, जिसके कारण चयन सूची से हम बाहर हो गए हैं। तो देखिए, त्रुटियों के संबंध में जितनी बातें हैं तो त्रुटियों में सब आ जाएंगे, सिर्फ शिक्षा मित्र ही नहीं, बी एड बी टी सी जो भी अभ्यर्थी, सीधे सीधे बोला जाए 69000भर्ती में जो सम्मिलित अभ्यर्थी थे उन सभी की बात की जाए जिन्होंने पचहत्तर जिलों की वरीयता दी है, तो सबको त्रुटियों संबंधित बात यही होगी कि जिला वरीयता सूची, जिला जो चयन सूची कमेटी रहेगी वो वहाँ पर आपको देखेगी। जिला जो में जो कमेटी स्थापित रहेगी प्रत्येक ज़िले में, उसके पास सर्वे सर्वा अधिकार रहेगा। जैसा सिंगल बेंच में भी ऑर्डर आपको देखने को मिला था, तो वहीं आपको ऑर्डर देखने को मिल सकता है, वैसा ही काम देखने को मिल सकता है ना। सबको सम्मिलित रूप से, एक समग्र रूप से देखने का कार्य समान रूप से सबका होगा। बाकी के लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए। Best of luck, thank you so much.